क्या है मनुकटिया गणेश मंदिर का अनोखा इतिहास? जानिए रहस्य। गजानन का यह विचित्र मंदिर देवभूमि उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। इसका नाम मुंडकटिया मुंडकटिया मंदिर है। यहाँ मौजूद गणेश की बिना सिर वाली मूर्ति आकर्षण का केंद्र है। वैसे तो भगवान गणेश के कई प्रसिद्ध मंदिर हैं, लेकिन देश का एकमात्र ऐसा मंदिर भी है जहाँ गणपति का सिर धड़ से अलग है। यहाँ सिरविहीन गणेश प्रतिमा की पूजा की जाती है। यहाँ दूर दूर से भक्त दर्शन के लिए आते हैं। आइए जानते हैं गणपति के इस अनोखे मंदिर की महिमा और क्या है इसका इतिहास। बिना सिर वाली गणेश प्रतिमा। गजानन का यह विचित्र मंदिर देवभूमि उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। इसका नाम मनुकटिया मुंडकटिया मंदिर है। यहाँ मौजूद गणेश की बिना सिर वाली मूर्ति आकर्षण का केंद्र है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार यह वह स्थान है जहाँ गजानन के पिता भगवान भोलेनाथ ने गणपति का सिर काटा था। आज भी यहाँ गणेश की बिना सिर वाली मूर्ति मौजूद है। इस मंदिर से जुड़ी कहानी क्या है? Pauranik katha के अनुसार माता पार्वती ने पुत्र प्राप्ति के लिए अपने मैल और लेप से एक मूर्ति बनाई थी। माता पार्वती ने इस मूर्ति में प्राण डाल दिए थे। धार्मिक मान्यता है कि इसी से गणपति का जन्म हुआ था। एक बार जब माता पार्वती गौरी कुंड में स्नान करने जा रही थी तो उन्होंने गजानन को बाहर खड़ा कर दिया और किसी को भी अंदर प्रवेश न करने को कहा। mahadev ने गणपति का सिर क्यों काटा? माता की आज्ञा का पालन करते हुए गणपति अड़े रहे। कुछ देर बाद mahadev वहां पहुंचे और अंदर जाने की कोशिश की। गणपति ने भोलेनाथ को क्रोधित कर दिया। दोनों के बीच लड़ाई हुई और शिव जी ने गणपति का सिर काट दिया। शंकर जी इस बात से अनजान थे कि गणपति उनके पुत्र हैं। जब देवी पार्वती को इस बारे में पता चला तो वह भगवान शिव से नाराज हो गई और विलाप करने लगी। ऐसा माना जाता है कि इसके बाद भगवान शिव ने गणपति पर हाथी का सिर लगाकर उन्हें पुनर्जीवित कर दिया था।